नमस्कार सातियों स्वागत है आपका अपने ही योटूब चैनल बीरू अकाडबी पर सभी को गुड मॉनिंग वन्दे मातरम जय हिन उमीद करता हूँ कि आप लोग एकदम उस्तवास तमस्त और कुजालोंगे डियर आईए सिच्छा जगत से जोड़ी होई मातरपूर्ण खबरों पर चर्चा करते हैं लेकिन आगे वलने से पहले जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सबस्क्राइब करके बाल आइकन प्रेस कर लिजे डियर आपकी स्क्रीन पर जो सब से पहली अपडेट ल आवेधन करने वाले भरतियों का ताता लग गया है आप देख सकते हैं उत्तरप्रदेश में परिच्छा नियावाग प्राधिकारी प्यापी का रियाले की तरफ से डिपलियोगा इन एलेवेंटरी एजुकेशन में प्रवेश लेने के लिए आवेधन ले रहा है 2,33,350 सीटों पर प्रवेश के लिए आवेधन प्रत्रिया के स्तुरू के 25 दिन में करीब 60,000 ही आवेधन हुए थे लेकिन जैसे हैं उसके बाद बियट को प्राध्विक लेबल की सिच्छकबर्ती से इन्वाइलिट किया गया मानिशुप्रिन कोर्ट के दारा NCT के बनाए हुए गजट को रद किया गया तो उसके बाद भारी मात्रा में इसमें उचाल देखने को मिला है और पिछले 5-6 दिन में ही 2,00,000 से ज्यादा आवेधन हो गई हैं कई वर से खाली रह जा रही सीटें इस बार भरने का पूरा अनुमान है क्योंकि आप जानते हैं 3,00,000,000 हो चुकी हैं और कहीं ना कहीं PNP कार्याले के द्वारा एक बार इसकी डेट फिर इक्स्टेंड की गई है आप देख सकती हैं डेलेट में दाखले केती थी फिर बढ़ी डेलेट 2023 में दाखली के लिए ओनलाइन आवेधन कीती थी एक बार फिर से बढ़ा दी गई ह 31 अगस्त तक अब ओनलाइन पंजी करन आप लोग कर सकती हैं जो अभिरती अभी भी स्कोंच रहे थी वेब साइट पर काफी इरता लोडता क्रैस हो गई थी साइट चल नहीं पा रही थी तो उसके लिए एक बार डेट को इक्ट्रैट कर दी गई है लेकिन ये फाइनल ये वह एक्टिस अगस्त के अंदर अंदर ही अपना जो रजिस्क्रेशन है वह पूरी तरीके से फिल कर लिजिए गडियर बात कर लेते हैं अगली अप्रेट की अगली अप्रेट डियर आप देख सकते हैं नए सिच्छा सेवा-चैना योग में मांगी सिच्छा सेवा- 82 की धारा 18 यूम 21 को हटाए जाने का सिच्चकों ने विरोत किया है। कहा कि यह दोनों धाराएं नहीं होने से सिच्चकों की सेवा फूरच्छा खत्रे में रहेगी। ऐसे में राफ्टरी साइचिक महासंगुत्तर प्रदेशनी प्रात्मिक से लेकर के उच एड़ेट सिच्चन समसानों तक में सिच्चक भरती के लिए गठित हो रहे आयोग में यह दोनों धाराएं जोडने की मांगी है। प्रात्मिक माध्यमी को मर्जगर के इस नए आयोग का गठन वर्तमान योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश में किया है अगली अपडेट की आप देख सकते हैं सिच्चक नियोक्ती परिच्चा में 75 से अस्ति प्रत्वत पस्तिती रही यह बिहार में जो सिच्चक भरती का न नहीं नहीं जांबुआ इडियर ओशेश मंधित है देश की सबसे बड़ी सिच्चक नियोक्ती परिच्चा गुरुवार से सुरू हो गई पहले एक दिन में ही पाचवी कच्चा के लिए हुई परिच्चा की दोनों पालियों में कुल 55 से 80 प्रत्रत उपस्तिती रही है बि देख सकते हैं कहीं ना कहीं जो रेटिना बायो मैट्रिक है उसके आधार पर चिकिंग की जा रही है बिहार में और निश्चित तोर पर धांदली रोकने का भरपूर प्रयास है वह बिहार की जो बीपीसी के चेर्मैन है उनकी द्वारा उठाया जा रहा है तो आप देख र रहे हैं लेकिन जो उनका रेजल्ट है वो रोका जाएगा मानिशोप्रिम कोट के फाइनल जज्जमेंट के अरहार पर बात कर लेते हैं अगली अपडेट की तो अगली अपडेट दियर एंसीटी इसे जुड़ी हुई है आश्वार की आप जानते हैं कि जो बीएट के भरत तरीके से जानकारी उपलब्द कर रही है और 28 जून 2018 का जो गजट था उसको कैंसल बता दिया हैं सीटी ने क्योंकि मानिशोप्रिम कोट के फाइनल जज्जमेंट के बाद बाहर हो गया और उसी का पालन एंसीटी इभई कर रहा है मानिशोप्रिम कोट का जो फाइनल जज् कर रहे हैं ओर डिनेंस की बात कर रहे हैं लेकिन फिलाल यह इंतना आसान नहीं क्योंकि जो सेवा कार्मिक मामलों का कही ना कहीं जब आ जाता है कोई मैटर तो उस पर अध्याधेश लाना नामुम्किर हो जाता है तो आप जानते है इतना आसान नहीं होगा केंडर की शिच सबसे पहले पाने के लिए चैनल के साथ बने रहिएगा वीडियो को स्टेर कर दीजेगा फिर मिलेंगे एक और वीडियो में तब तक के लिए जाहिंगे भारत